गुड मॉनिंग ट्वल्जे स्टांडर जैसे कि चैप्टर फॉर ही स्टार्ट था हमारा चैप्टर फॉर में मैंने आपको रीवैलियोशन अकाउंट सिखाया था कि किस तरीके से रीवैलियोशन अकाउंट बनाया जाता है और रीवैलियोशन account ही सिखाऊंगा कल ये same sum repeat करेंगे फिर revaluation account बनाएंगे partners capital account बनाएंगे और balance sheet बना लेंगे बड़ आज सिर्फ revaluation account आपका ये textual sum है textbook का 13 number sum है फिर भी जिनके पास textbook नहीं है तो मैंने briefly question को लिखा हुआ है इसमें दो partner है S और M जिनका ratio है 5 ratio 3 और की balance sheet दिखाई गई है capital है general reserve profit and loss ये सारी चीज़ें दी गई है मुझे सरिफ सरिफ revaluation account बनाना है तो revaluation account के लिए मैं adjustment पढ़ना start करता हूँ देखो revaluation account मैंने आपको पहले भी बताया था कि अगर benefit होगा तो revaluation credit होगा loss होगा तो revaluation debit होगा benefit होगा revaluation credit loss होगा revaluation debit asset बढ़ जाएगी हमारी तो revaluation credit बट अगर liability बढ़ गई that means revaluation debit हो जाएगा start करते हैं सबसे पहले लिखा हुआ है value of land and building increase by 10% 10% value बढ़ गई अब land and building की value है 1,40,000 10% बढ़ गई मतलब 14,000 बढ़ गई बढ़ गई मतलब फायदा हुआ तो revaluation account यहां मैंने बनाया हुआ है उसके credit में मैंने लिख लिया land and building account 14,000 value बढ़ गई second number adjustment की बात करते है value of machinery and furniture to be reduced by 40% by 40% मतलब 40% कम करना है अगर आब working दिखाना चाहो तो यहां मैंने working दिखाई है machine की value 80,000 है 40% कम करना है मतलब machine के कम हो गई 32,000 अब कम हो गई मतलब मैंने revaluation के debit पे दिखा दिया to machine account 32,000 फर्मीचर की value भी 40% कम करनी है तो मैंने फर्मीचर की value भी 12,000 कम कर दी 30,000 फर्मीचर की value है उसका 40% 12,000 कम हो गई कम हो गई मतलब loss और loss मतलब revaluation के debit पे अब most important point जो पहली बार आके आ रही है हमें ऐसा लिखा है 1000 bad debt reserve is not required मतलब bad debt reserve जो हमारे पास पहले 1500 रुपए तो already है हमें instruction दिए गई है कि उसमें से 1000 की जरुवत नहीं है मतलब स्रिफ 500 की जरुवत है अब इसकी खास meaning समदना हमने already 1500 रुपए side में रखे है हमने already 1500 रुपए side में रखे है अब हमें ऐसा लग रहा है नहीं नहीं उसमें से 1000 हटा दो खाली 500 रखो 1000 की जरुवत नहीं है अगर हम bad debt reserve जाधा रखते बड़ा देते तो यह business के लिए loss हुआ बट अब उल्टा हुआ business के लिए loss नहीं है business के लिए benefit है कि 1500 रखे है उनमें से आपको कहा है नहीं 500 रखो 1000 जाधा है तो अब यह 1000 रुपेज आपके लिए क्या हो जाएगा profit हो जाएगा तो मैंने revaluation के credit में दिखा दिया by bad debt reserve next adjustment दिखाई गई है 1500 repairing expenses for stock हमारे पास कुछ stock ऐसा है maybe stock में बहुत सारी चीज़े आती है tv, refrigerator या कुछ पी और हो सकता है अब उसमें कुछ repairing की जरुवत है उसके लिए हमें 1500 रुपेज पे करने पड़ेंगे 1500 रुपेज पेज पेज़ेंगे that means this is our loss तो repairing expenses हमें pay करना है तो मैंने यहां दिखा दिया repairing expenses account loss हो गया 1500 रुपेज का next adjustment दीगे यह है out of the creditor 1500 not to be paid creditor में से 1500 पे करने की जरुवत नहीं है पहले भी adjustment आ चुकी है यह 1500 का benefit हो गया आपको next adjustment outstanding expenses liability बढ़ गई liability बढ़ गई, loss हो गया outstanding expenses income receivable 2000 है income receivable that means 2000 और मिलने वाले हमें, मिलने वाले that means asset बढ़ गई, फायदा बढ़ गया तो income receivable मैंने 2000 credit पे दिखा दिया next दिखा हुआ है investment shown at market price इसका मतलब क्या हुआ कि investment की जो market price है उस पे दिखाना है अब यहां पर balance sheet में देखो हमारी investment है 20,000 बढ़ market में value उसकी 18,000 है investment हमारी balance sheet में 20 है बढ़ market value उसकी क्या है 18,000 है that means market में 2000 कम है value अब 2000 अगर value कम है that means यह हमारा loss हुआ तो मैंने यहां पर दिखा दिया investment account 2000 अब जितनी भी adjustment है मैंने complete कर ली अब मेरा question क्या है कि देखो कि loss हुआ कि profit हुआ तो आपको क्या करना है revaluation के debit का total करके देखना है credit का total करके देखना जो total बढ़ा हो इस case में debit का total बढ़ा है debit का total बढ़ा है that means loss debit का total है 57,500 उसमें से credit का total minus किया तो 39,000 रुपीज का loss आ रहा है और वो loss old partner जो पुराने partner है S और M उन दोनों में बाट देना है old ratio old ratio में जैसे ही मैंने बाटा तो first को मिल रहा है 24,375 second case में आ रहा है 14,625 तो इस तरह से ये revaluation account आपका complete हो जाएगा और revaluation account के साथ-साथ हमें इसी सम्में partners capital account भी बनाने है और balance sheet फिर से बनानी जो मैं next video में cover करूँगा फिलाल आपका पूरा concentration सिर्फ revaluation account पे ही होना चाहिए राइट